मंदिर और मस्जिद के संबंध में बहुत से लोगों की एक धारणाएँ होती है, एक विचार होते हैं कि ये सब बेकार की चीज़ें हैं, इससे अच्छा लोग अपने रोज़गार पर ध्यान दे, अपने कार्यों पर ध्यान दे, अपने विचारों पर ध्यान दे।
घर बनता नहीं है बनाए नहीं है।
लेकिन कभी-कभी आप सोचेंगे तो बहुत सी चीज़ें आवश्यक होती है। अगर हम भारत में जीते हैं तो आप थोड़ा सा इस पर विचार करें कि इस भारत देश के अलावा इस दुनिया में और भी बहुत से देश हैं, और भी बहुत से लोग हैं, और जैसे मुसलमान हैं, ईसाई हैं और ख़ास करके हिंदू हैं, तो ईसाइयों के लिए
यही तो अभी तो सब वहाँ ट्रेन में वेटिंग चलत किसे कभी एसी बस
भी सौ से ऊपर देश हैं और मुसलमानों के लिए भी छप्पन देश हैं।
फिर वही भर दी।
लेकिन आप देखेंगे कि उनका धर्म, उनका सिद्धांत फिर भी विस्तारवादी पर काम करता है। इस्लाम का पूरा सिस्टम विस्तारवादी पर है, ईसाई भी उसी विस्तारवादी नीति के साथ चलते हैं।
एसी में जाते
जो एक इंसानियत, जो एक मानवता का जो धर्म हमारे ऋषि मुनियों ने दिया, वसुधैव कुटुंबकम, वो भाव आपको उन लोगों में नहीं मिलेगा। जो भी मुस्लिम देश हैं या जो भी ईसाई देश हैं, आप बिल्कुल इस पर निष्पक्षता से सोचें, वे लोग अपनी सीमाओं के विस्तार में लगे हैं। वे चाहते हैं हमारी सीमाएँ विस्तृत हो जाए। लेकिन पाँच दस हजार साल के इतिहास में भारत ने कभी ये कोशिश नहीं की। जो सीमाएँ उसकी थी, बल्कि वो भी धीरे धीरे छूटती चली गई और भारत सिमट सिमटता चला गया। आखिर इसके पीछे का कारण क्या है? चूंकि हमारे ऋषियों का उदात्त विचार रहा है, जहां एक और अन्य देशों ने सिर्फ यह सोचा कि हम कैसे दूसरे देश को लूट करके उसकी सीमाओं को अपने में मिला लें, वहीं भारत के ऋषि मुनियों ने सिर्फ इतना ही सोचा कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। या फिर यूं कहें कि हमारे ऋषि मुनियों ने यह कहा वसुधैव कुटुंबकम, या हमारे संतों ने यह कहा कि जियो और जीने दो, या हमारे संतों ने यह कहा सब घट मेरो साइयां सुनी सेज न कोई। तो इस तरह के विचार, इस तरह के भाव, इस तरह के चिंतन हमारे ऋषि मुनियों का था। इसलिए हमारे संतों ने, हमारे ऋषि मुनियों ने इस भूमि से निरंतर एक ही पुकार, एक ही आह्वान किया कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, पूरी पृथ्वी के लोग, सभी लोग सुखी रहें। लेकिन एक और आप देखेंगे अन्य देशों की स्थितियां, अन्य देशों का इतिहास, तो वे लोग विस्तारवादी नीति पर काम करते रहे, जिस पर आज चीन भी आप देखें वो विस्तारवादी नीति पर है, रूस विस्तारवादी नीति पर है, इजराइल विस्तारवादी पर है, पाकिस्तान आदि देश विस्तारवादी नीति पर चल रहे हैं, सीरिया, मिस्र आदि विस्तारवादी नीति पर चल रहे हैं, अमेरिका जैसे देश विस्तारवादी नीति पर चल रहे हैं। तो इस तरह से भारत के अलावा जितने भी देश इस दुनिया में हुए, वो लोग विस्तारवादी नीति पर चलते रहे, किस तरह हमारी सीमाओं का विस्तार हो। लेकिन भारत एक ऐसा इकलौता देश है जिन्होंने कभी भी विस्तारवादी नीति पर नहीं चला। भारत निरंतर इस भाव से चला कि हम भी जिए, तुम भी जियो। तो इसी क्रम में, इसी परंपरा में तमाम संस्कृतियाँ आई, तमाम सभ्यताएँ आई, गई, लोग आए, गए, और इस वजह से इस सृष्टि में निरंतर हलचल भी होते रहते हैं। लोग जैसे सोचते हैं कि हम चाहे जितना पाप कर लें, जितना हाय हत्या लूट मार कर लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इन सब का फ़र्क व्यक्तिगत जीवन में पड़ता है, समाज पर पड़ता है, राष्ट्र पर पड़ता है, पूरे विश्व पर पड़ता है। जब हम निरंतर गलत कार्य करते हैं, निरंतर पाप ही पाप करते हैं, निरंतर व्यर्थ के ही कार्यों में लगे रहते हैं, तो उसका असर संपूर्ण सृष्टि पर पड़ता है। क्योंकि हम एक सृष्टि का अंग हैं, हम हिस्सा हैं। जैसे जब हम सृष्टि का विनाश करना शुरू करते हैं, जैसे जंगलों की कटाई हो या वायु प्रदूषण हो, ध्वनि प्रदूषण हो, पृथ्वी प्रदूषण हो, तो इसका असंतुलन निरंतर प्रकृति में तैयार होने लगता है। इससे प्रकृति का संतुलन बिगड़ने लगता है और ये प्रकृति स्वयं अपना संतुलन बनाने के लिए सुनामी जैसे भयंकर त्रासदी, भूकंप जैसी त्रासदी, कोरोना जैसे महामारी, कहीं आग का लग जाना, कहीं जलमग्न का हो जाना, इस तरह की भयंकर से भयंकर त्रासदी प्रकृति खुद उत्पन्न करती है ताकि संतुलन बनी रहे, बना रहे। लेकिन इसके बावजूद आज जितनी मात्रा में हम प्रकृति से खिलवाड़ कर रहे हैं, चाहे मांसाहार करके हो, चाहे दुर्व्यसन करके हो, चाहे पाप करके हो, चाहे अत्याचार करके हो, वो प्रकृति भी अक्षम है संतुलन बनाने में। और निरंतर नई नई समस्याएँ आ रही है, निरंतर नए नए कारण बनते चले जा रहे हैं। और चूँकि अन्य जहाँ भी संप्रदाय हैं, अन्य जहाँ भी मतपंथ हैं, एक सनातन संस्कृति को छोड़कर वहाँ हिंसा की प्रमुखता है, वहाँ हिंसा प्रमुख है, वहाँ हिंसा की हिंसा ही उनका जीवन है। और जहाँ हिंसा है, हाय है, लूट है, अत्याचार है, वहाँ धर्म की स्थापना कैसे हो सकती है? वहाँ संतुलन कैसे बन सकता है? वहाँ प्रेम की स्थापना कैसे हो सकती है? वहाँ शांति की स्थापना कैसे हो सकती है? तो आज अगर इस तरह की स्थितियाँ समाज में है, आज अगर इस तरह की स्थितियाँ देश में है, दुनिया में है, तो उसका कारण ये है कि कहीं ना कहीं लोग उस नीति के साथ जी रहे हैं, उस विचार, उस परंपरा के साथ जी रहे हैं जो परंपरा उसे स्वार्थी बनाता है। उन पर, उन विचारों के साथ आदमी जी रहा है जिसमें सिर्फ अपना हित, अपना स्वार्थ निहित है, जिसमें राष्ट्रहित है ही नहीं। आज हर व्यक्ति उस नीति के साथ चलना चाहता है, उस विचार के साथ चलना चाहता है जिसमें कहीं सुख शांति समाज के लिए नहीं है, जिसमें कहीं दूसरों के लिए सुख की कामना नहीं है, जिसमें आदमी सिर्फ अपना और सिर्फ अपना स्वार्थ के साथ जीना चाहता है। तो वही नीतियां आज भी है देश में, जहां चाहे वो धर्म नेता हो, चाहे राजनेता हो, चाहे अभिनेता हो, वे लोग सभी अपने अपने नीतियों के साथ चल रहे हैं। अर्थात वे नीतियां जो समाज हित में नहीं है, वे नीतियां जिसमें राष्ट्र का हित निहित नहीं है, बल्कि वे नीतियां वो अपना चुके हैं जिसमें सिर्फ अपनी कुर्सी बची रहे, अपनी गद्दी बची रहे, अपना आनंद बना रहे, अपना सुख बना रहे, अपनी विलासिता बनी रहे। और इसके साथ चलने के कारण हमारा सामाजिक संतुलन बिगड़ा है, पारिवारिक संतुलन बिगड़ा है, धार्मिक संतुलन बिगड़ा है, राष्ट्रीय संतुलन बिगड़ा है और सबसे बड़ी बात वैश्विक संतुलन तो पहले ही बिगड़ चुका है। आज भारत में ही देखिए, हमारा संतुलन धार्मिक रूप से भी बिगड़ चुका है। बहुत सी समस्याएं हैं, बहुत सी विचारधारा हैं, बहुत से मुश्किलें हैं और जिसका समाधान अगर जल्द ना खोजा गया तो भारत भारत तो रहेगा, बाहर से तो भारत रहेगा, लेकिन भीतर वो खोखला रहेगा। क्योंकि भारत कोई मिट्टी पानी आग हवा का जोड़ नहीं है। भारत सिर्फ सीमाओं में बंधा हुआ एक नक्शा नहीं है।
Swami Ranjeet
तो आज भारत की आप कह लें कि करीब एक अरब तीस चालीस करोड़ की जनसंख्या है, ये सबके सब भारत है। अगर इनमें आपस में असंतुलन है, अगर इनमें आपस में प्रेम नहीं है, तो भारत बिखर चुका है। अगर भारत की आत्मा ही खंडित हो जाए, भारत का प्राण ही निकल जाए, तो भारत तो मुर्दा है और कोई भी देश मुर्दा है। और इसका मूल आधार होता है अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति। जब हम धार्मिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, सभ्यता के रूप में अगर हम बिखर जाते हैं, वो देश कंगाल हो जाता है, वो देश फिर अधार्मिक हो जाता है। चूँकि मैं कहा करता हूँ, और ये हमारे ऋषियों का भी वचन है कि जब भी हम अपने बारे में या देश के बारे में सोचते हैं तो आप ये ख्याल करिए कि एक व्यक्ति सिर्फ अपने माँ के ही गर्भ से जन्म नहीं लेता, वो एक संस्कृति के गर्भ से भी जन्म लेता है। और जिस संस्कृति के गर्भ से हम सब ने जन्म लिया है उसका नाम भारत है।
भारतीयता है और वो है। जिस देश में हमने जन्म लिया है वो भारत है, जिस संस्कृति में हम के गर्भ से हमने जन्म लिया है वो भारतीयता है। क्या आज वो भारत, वो भारतीयता हमारे बीच है? क्या आज वो भारतीयता हमारे आत्मा में बसती है? नहीं बसती है।
है
आज हम भीतर से खोखला होते चले जा रहे हैं, आज हम भीतर से बिखरते चले जा रहे हैं, आज हम विरोध में जीते चले जा रहे हैं, आज एक एक समाज खंड खंड में बंटता चला जा रहा है और ये भारत के मूल आत्मा से छेड़खानी ही है। चूँकि हमारे जितने भी ऋषि मुनि हुए, जितने भी संत हुए, जितने भी शहीद हुए, उनका एक ही सपना था, एक ही ख्याल था कि भारत एक सूत्र में बंधे, एक प्रेम के धागे में बंधे, जहाँ सभी लोग आपस में मिलकर के रहें और एक साथ रहें। और अगर सोचें तो देश के लिए सोचें, सोचें तो समाज के लिए सोचें, कुछ करें तो समाज के लिए करें, जिसमें सिर्फ अपना ही स्वार्थ निहित ना हो। आज हम सिर्फ अपने ही स्वार्थ के चलते चल रहे हैं। तो ये सारे विडंबनाएं अपने देश में है और बहुत सी बातें हैं, मंदिर मस्जिद की बातें हैं, गिरजाघर गुरुद्वारे की बातें हैं, जिसमें सब लोग अपना अपना विस्तार चाहते हैं, सभी लोग अपना अपना कोशिश करते हैं कि इसका विस्तार हो। लेकिन जो हमारी संस्कृति है, जिस रूप में हमारे ऋषि मुनियों ने हमें ज्ञान दिया और इस देश की परंपरा रही,
दस सीट है बस मात्र। स्लीपर दस सीट है।
शरणागत की रक्षा हो या अतिथि देवो भव हो, ये बहुत कम देशों में देखने को मिलता है। तो ये परंपरा हमारी रही। और कभी-कभी क्या होता है कि कुछ अच्छी बातें भी कभी-कभी वो हमारे लिए नुकसानदायक बन जाती हैं। कभी-कभी अच्छी परंपराएं भी खतरे बन, बन अच्छी परंपराएं भी खतरनाक हो जाती हैं। जैसे आप सुने होंगे कि एक सर्प था जो लोगों को काटता था। गुरु ने उसे कहा, तुम क्यों काटते हो?
उतना है नहीं।
वो गुरु के पास गया, कहा तुम किसी को मत काटो, किसी को मत सताओ। वो सांप काटना छोड़ दिया। जब लोगों ने देखा कभी ये काटता नहीं है तो बच्चे उसके साथ खेलने लगे, पत्थर फेंकने लगे। गुरु देखते हैं सर्प घायल है। गुरु ने कहा क्या हो गया? कहा आपने कहा था किसी को काटना नहीं, मैं किसी को काटना ही छोड़ दिया। अब लोग इतने निडर हो गए कि बच्चे हम पर पत्थर फेंकते हैं और इसका परिणाम ये हुआ कि हम घायल हो गए हैं। गुरु ने कहा मैंने काटने के लिए मना किया है, फुफकारने के लिए मना नहीं किया है। इतने कड़क तो बन के रहो, इतने मजबूत तो बन के रहो कि को, कोई तुम्हारे त्याग को आ, कोई तुम्हारे आदर्श को, कोई तुम्हारे अच्छाई को कमजोरी ना समझ ले, इतना तो मजबूत रहना पड़ेगा। ठीक है, हम किसी देश पर आक्रमण नहीं करेंगे, किसी को नहीं सताएंगे, लेकिन कोई दुष्टताई ना छोड़े, कोई पाप ना छोड़े, कोई अत्याचार ना छोड़े, तो फिर ऐसे लोगों को दंड देना भी जरूरी है। अगर कोई समाज के खिलाफ, राष्ट्र के खिलाफ या हमारी संस्कृति सभ्यता के खिलाफ, हमारे महापुरुषों के खिलाफ खड़ा है, तो उसको दंड देना भी जरूरी है। और जो हमारी शुरू से संस्कृति रही है, अगर उस, उसको हमें जीवित रखना है तो आज वो उस रूप में हमें सबको साथ आना होगा। क्योंकि मैंने पहले कहा, अगर संस्कृति मर गई तो समझना वो देश मुर्दा हो गया। इसलिए वो संस्कृति भी जीवित रहे, वो धरोहर भी जीवित रहे, उसके लिए हमें जो भी करना पड़े करना चाहिए, वो काम करना चाहिए। आप जीते हैं, आप हंसते हैं, जी, खाते हैं, पीते हैं, लेकिन देश के लिए नहीं सोचते, अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता के लिए नहीं सोचते, और ऐसे लोग मुर्दा से कम नहीं हैं। तो इस पर सभी लोग विचार करें, विमर्श करें, और निश्चय ही जब हम सब थोड़ा-थोड़ा विचार करेंगे तो कोई भी चीज़ कठिन नहीं है। और सदियों से लोगों ने कोशिशें की है, इसलिए कोशिश करते करते बीच कभी-कभी ऐसा काल रहा है जब भारत बहुत ही समृद्ध रहा है, अखंड रहा है, शांतिपूर्ण ढंग से जिया है। बीच-बीच में सत्ताएं, सत्ता पर ऐसे लोग आ जाते हैं जो स्वार्थ लोलुप होते हैं, स्थिति बिगड़ जाती है। तो ऐसा ही चलता रहता है। पुनः एक संगठन, एक आह्वान की जरूरत है। अगर हम सब मिलकर करें, धीरे-धीरे वो स्थिति पुनः आएगी जब भारत पुनः अखंड हो, भारत पुनः समृद्ध हो, भारत पुनः सुखी हो। तो इसी संकल्प के साथ आप सबको साहिब बंदगी।